हेलो एवरीवन, तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं आज का। ये है क्लास आपका SP Bakshi का Synonym_Antonyms Part-5 है ना, और ये Trigitam Intuition है, इंस्टीट्यूशन नहीं है। और इसका पीडीएफ अगर चाहिए या फिर क्विजेज जहाँ होते हैं वहाँ का एड्रेस है आपका त्रिगीतम telegram पे, ठीक। अब ज़रा देखिए ये पार्ट फाइव जो है वो स्टार्ट होगा सी लेटर से, तो सी का है ये पार्ट फाइव, मतलब टोटल का पार्ट फाइव है, सी का फर्स्ट है। फिर चलिए देखते हैं फर्स्ट लेटर, फर्स्ट वर्ड क्या है इसमें, तो क्या है क्राइटेरियन, है ना। जैसे क्राइटेरिया होता है ना, तो क्राइटेरियन इसका क्या है सिंगुलर फॉर्म, क्राइटेरिया होता है प्लूरल फॉर्म, है ना। जैसे मीडियम होता है ना, मीडियम, तो ये हुआ आपका सिंगुलर और मीडिया हो गया आपका प्लूरल। तो उसी तरीके से क्या है ये क्राइटेरियन सिंगुलर फॉर्म है क्राइटेरिया का। अब जरा देखिए इसका क्या मीनिंग है, तो इसका मीनिंग अगर आप देखें तो जैसे बोलते हैं ना कि किसी चीज़ का क्या मानदंड होता है, क्या क्राइटेरिया होता है ना, या फिर इसका जांच भी बोल सकते हैं, इसका एक अलग मीनिंग जांच भी होता है। यहाँ टेस्ट दिया ना तो जांच होता है इसका। और मानदंड मेजरमेंट मतलब भी मानदंड ही हुआ एक तरह से, माप, है ना। फिर स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड हुआ इसका। फिर टच स्टोन इंपॉर्टेंट, इसमें से एक टच स्टोन था। टच स्टोन का क्या मतलब हुआ कि किसी चीज़ को किस मानदंड में मापते हैं, किस कसौटी से मापते हैं ना, तो कसौटी इसका बोल सकते हैं, ओरिजिनल मीनिंग जो है वो कसौटी होगा। और इसका एक और याद रख सकते हैं, तो याद रख लीजिए आर्ड स्टिक करके, है ना, आर्ड स्टिक जिसको बोलते हैं ना गज, एक गज दो गज, जैसे पिच होता है बाईस गज का आपका क्रिकेट खेलने का, तो वही गज वाला है आर्ड स्टिक मतलब कसौटी, और टच स्टोन मतलब भी कसौटी। फिर इसका एंटोनिम देख लीजिए तो फैंसी, फैंसी का क्या मतलब होता है, इन जनरल फैंसी का मतलब होता है आपका कोई कल्पना किया हुआ चीज़ है ना, कल्पना, या फिर उसको बोल सकते हैं असामान्य, है ना, तो असामान्य हो गया। और ये मानदंड जो है वो फिक्स चीज़ होता है कि बस उसी मानदंड के ऊपर आपको किसी चीज़ को मेजरमेंट करना है। और फैंसी हो गया असामान्य चीज़ है ना, जिसका कोई मानदंड ना हो, कल्पना किया हुआ चीज़। प्रोबेबिलिटी उसी तरीके का हो गया। हैफेजैड है ना, हैफेजैड मतलब क्या हो गया आपका आकस्मिक, आकस्मिक या फिर संजोग से, है ना, कोई अचानक चीज़ होता है, हैफेजैड बोलते हैं। कंजेंक्चर, इसमें दो वर्ड हमको अच्छे लगे, एक टच स्टोन और दूसरा आपका कंजेंक्चर। तो कंजेंक्चर का क्या मतलब हो गया, अनुमानित चीज़ है ना, ये फिक्स चीज़ नहीं है, कोई मानदंड नहीं है इसका, अनुमान। तो कंजेंक्चर का क्या मतलब हुआ, अनुमान, ठीक है, तो इसको भी ख्याल रखें। फिर जरा देखिए सेकंड वर्ड क्या है आपका, तो कोवेटस, क्या ये कोवेटस, कोवेटस का मतलब होता है आपका लोभी, लालची, है ना, जैसे कि अवेरी सुने होंगे, ग्रीड सुने होंगे, है ना, और वोरेसिटी भी सुने होंगे, लेकिन एक इसमें न्यू वर्ड टाइप का जो लग रहा है वो है क्यूपिडिटी, है ना। तो कोवेटस और क्यूपिडिटी दोनों क्या है आपके, इसका दोनों का मतलब होता है लोभी और लालच, है ना। और इसका एंटोनिम देखिए लिबरलिटी, लिबरलिटी का क्या मतलब, उदारता, है ना, तो उदार लोग तो लालची होते नहीं है, वो दूसरों को देते हैं, लालच नहीं करते हैं। बेनेवोलेंस, बेनेवोलेंस का क्या मतलब है, कल भी बता चुके हैं, इसका मीनिंग, है ना। तो बेने मतलब वेल और वोलेंस मतलब विश करना, मतलब शुभ चिंतक जो बोलते हैं, दूसरे के बारे में जो सोचता रहता है उसको बेनेवोलेंस बोलेंगे। सेल्फलेस, है ना, जो खुद के बारे में ना सोचे। मैग्नेनिमस, है ना, तो मैग्नेनिमस का मतलब भी क्या होता है आपका? उदार। देखिए ये दो वर्ड से मिलकर बना है, एक तो मैग्नस, मैग्नस से बना है और एक एनिमस, है ना। तो मैग्नस मतलब होता है ग्रेट और एनिमस मतलब होता है सोल, इसको आप याद रख लें, रूट वर्ड है ये सारे। और मैग्नस मतलब ग्रेट, मतलब अगर हिंदी में देखें तो महान आत्मा, मतलब महात्मा लोग, है ना, मतलब उदार, उदार व्यक्ति को बोलते हैं मैग्नेनिमस। तो इसका मतलब समझ गए। फिर नेक्स्ट वर्ड है आपका कॉर्प्यूलेंट। क्या है ये? कॉर्प्यूलेंट, है ना, कॉर्प्यूलेंट या कॉर्पू कॉर्प्यूलेंट। इसका मतलब क्या होता है? तो कॉर्प्यूलेंट का मतलब होता है मोटा, है ना, मोटा आदमी, चाहे मोटा भारी भरकम लोग, है ना, गोल गोल मटोल लोग, है ना, जो थोड़ा सा ऑकवर्ड लगते हैं दिखने में, तो उसको बोलेंगे कॉर्प्यूलेंट, काफ़ी मोटे लोग, है ना। तो ओबीज होता है इसका मतलब, मतलब मोटापा को भी ओबीज बोलते हैं, ओबेसिटी, है ना। अगली, फैट, ऑकवर्ड। फिर इसका एंटोनिम हो गया थिन, लीन, स्लिम और डेलिकेट। डेलिकेट मतलब नाजुक भी होता है, है ना, जो टूटने लायक हो जल्दी, उसको बोलेंगे। तो इसका एंटोनिम भी देख लिए। फिर इसका कन्वर्ट, कन्वर्ट का क्या हो गया, मतलब किसी चीज़ को चेंज करना एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में, तो चेंज हो गया इसका सिनोनिम। ट्रांसफॉर्म हो गया, ट्रांसम्यूट हो गया। प्रोसेलिटाइज, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, आप काफ़ी न्यूज़पेपर में इसको देखेंगे। जैसे यूपी में घर वापसी होता था ना, जैसे लोग घर वापसी करा देते हैं, ज़बरदस्ती पकड़ करके धर्म परिवर्तन कर देते हैं, तो उस सेंस में प्रोसेलिटाइज बोला जाता है। तो धर्म परिवर्तन को प्रोसेलिटाइज बोलते हैं, परिवर्तन करने को ही, है ना, ये भी एक तरह का परिवर्तन है, इसलिए कन्वर्ट का दे दिया है प्रोसेलिटाइज। चेंज, ट्रांसफॉर्म तो जानते हैं। ट्रांसम्यूट, ट्रांसम्यूट मतलब भी होता है क्या, इसका मतलब भी होता है आपका चेंज करना, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में या एक चीज़ से दूसरे चीज़ में। अब जरा देखिए यहाँ ट्रांसफॉर्म है, ट्रांसम्यूट है, तो इससे एक वर्ड निकल कर आता है ट्रांस। ट्रांस दोनों वर्ड में देख रहे हैं, दोनों मतलब बता रहा है परिवर्तन। तो ट्रांस एक रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है अक्रॉस। क्या होता है? अक्रॉस। अक्रॉस का क्या मतलब? इस पार से उस पार, बोलते हैं ना, इस पार से उस पार होना, तो मतलब परिवर्तन होना। तो ट्रांस, जैसे एक वर्ड है आपका ट्रांसम्यूट, ट्रांसफॉर्म, ट्रांसम्यूट, उसी तरह से है एक आपका ट्रांसफ़र, है ना, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना। अक्रॉस का मीनिंग समझ में आ रहा है ना। जैसे एक, एक और भी वर्ड है ट्रांस, ट्रांसग्रेशन, है ना, ट्रांसग्रेशन। ट्रांसग्रेशन मतलब क्या होता है? जो कोई लॉ को या फिर अपने ड्यूटी को फॉलो ना करता हो, कोई मोरल प्रिंसिपल जो होता है, नैतिक शिक्षा जो बोलते हैं, उसको फॉलो ना करता हो, तो उसको क्या कहेंगे कि वो ठुकरा दिया, ट्रांसग्रेशन कर दिया, है ना। फिर इसी तरह से ट्रांसलूसेंट एक वर्ड सुने होंगे आप, ट्रांसलूसेंट। ट्रांसलूसेंट मतलब क्या? पारभासी जिसको बोलते हैं, इस पार से उस पार लाइट को आ, मतलब अलाउ करना है ना, अलाउिंग लाइट टू पास, किसी चीज़ से होकर लाइट को गुजरने देने को बोलते हैं ट्रांसलूसेंट। तो सब में देख लें ट्रांस ट्रांस आ रहा है, मतलब इस पार से उस पार, है ना। तो ट्रांस का मतलब आज सीखे आप।
फिर इसका जो एंटोनिम है वो क्या है देखिए, तो एंटोनिम इसका परसिस्ट हो गया। परसिस्ट का क्या मतलब हुआ यहाँ पे, तो दृढ़ रहना, है ना, मतलब कोई चेंजिंग ना होना, दृढ़ रहना। मेंटेन तो सेम हो गया। इंड्योरिंग मतलब लॉन्ग लास्टिंग, जो काफ़ी दिन तक टिकाऊ हो, टिकाऊ को बोलते हैं इंड्योरिंग, कोई चेंज नहीं। परपेचुअल, परपेचुअल मतलब क्या होता है, जिसे बोलते हैं ना निरंतर, मतलब चिरस्थायी, बहुत लंबे टाइम तक लॉन्ग लास्टिंग, उसको भी बोलेंगे परपेचुअल। तो कन्वर्ट का हो गया ये एंटोनिम। फिर अगला है कन्वीनियंट। कन्वीनियंट मतलब क्या जानते हैं आप लोग कि कोई भी चीज़ बहुत कन्वीनियंट है, है ना, बहुत उपयुक्त है, बहुत सुगम्य है, सुविधाजनक है, है ना, तो कन्वीनियंट बोलेंगे उसको। बहुत हैंडी है, मतलब काम करने में बहुत आसान है ये। सूटेड है, है ना, मतलब सूट, सूटेबल है, इस टाइप का बोलते हैं सूटेड। कंफर्टेबल है, एडवांटेजियस है। तो ये सारे वर्ड आपके सुने हुए हैं। एंटोनिम देखिए, अनसुटेबल, टेडियस। टेडियस मतलब कोई चीज़ थकाऊ, उबाऊ, है ना, कठिन, कोई भी चीज़ कठिन है तो टेडियस बोलते हैं। जैसे उसी का मतलब है फटीग, है ना, फटीगिंग, फटीगिंग, है ना, तो फटीग चीज़ होता है जो थका देने वाला चीज़ होता है, फटीगिंग कहलाएगा ये। अनप्रैक्टिकल, ये प्रैक्टिकल नहीं होता है, तो ये कन्वीनियंट के हो गया आपके एंटोनिम। फिर ज़रा देखिए नेक्स्ट वर्ड क्या है, तो नेक्स्ट वर्ड है आपका कॉन्ट्रेरी। अब ये दो वर्ड जो आपको हैं यहाँ पे दिए हुए, कॉन्ट्रेरी और कॉन्ट्राडिक्ट, वो लगभग सेम ही मीनिंग है। कॉन्ट्रेरी का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का विपरीत होना, है ना, तो इसका हो गया आ, किसी चीज़ का विपरीत होना मतलब उल्टा होना, तो इसको बोलेंगे डिसिमिलर। फिर कॉन्फ्लिक्टिंग है, है ना, कॉन्फ्लिक्ट करना, मैच नहीं करना कोई चीज़ का। फिर कॉन्ट्राडिक्टरी, है ना, जो कॉन्ट्राडिक्ट यहाँ पे वर्ड आया है, नेक्स्ट वर्ड वो कॉन्ट्राडिक्टरी छुपा हुआ है उसमें, तो कॉन्ट्राडिक्ट मतलब विपरीत होना। फिर अपोजिट, है ना। फिर इसका देखिए एंटोनिम होगा सिमिलर, अलाइक, होमोजीनस और रिजेम्बलिंग, मतलब मैच करना किसी चीज़ से। फिर देखिए कॉन्ट्राडिक्ट का मतलब क्या हुआ, किसी चीज़ को का विपरीत होना, सेम चीज़ है। और फिर खंडन करना, किसी के बात को काट देना, इसमें से इम्प्यून आता है एक वर्ड, इम्प्यून, है ना, जी यहाँ पे साइलेंट है, इम्प्यून यहाँ पे अच्छा वर्ड है जो आपको सीखने को मिल रहा है। इम्प्यून का क्या मतलब है, तो किसी को चैलेंज करना, किसी की बात को काट देना, है ना, कोई, कोई कुछ बोल रहा है तो होते हैं ना एक जिसको आदत होते हैं मतलब बात काटने का, है ना, तो उसको बोलेंगे इम्प्यून। फिर डिनाई करना, किसी के बात से अग्री ना करना, अपोज हो गया, कन्फ्रंट हो गया मतलब उसका विरोध करना। फिर एंटोनिम हो गया इसका अप्रूव, कंफर्म, सैंक्शन, एंडोर्स। ये सैंक्शन तो ठीक है, लेकिन एंडोर्स आपके लिए नया हो सकता है। एंडोर्स मतलब किसी का सपोर्ट करना, है ना, अप्रूव मतलब किसी का सपोर्ट करना, किसी के बात को नहीं काटना, तो एंडोर्स हो गया ये। फिर जरा देखिए नेक्स्ट वर्ड आपका क्या है, तो नेक्स्ट वर्ड आपका कंटेम्प्ट। कंटेम्प्ट का क्या मतलब होता है जरा देखिए, इसमें आप, आपको कुछ कुछ वर्ड आपको नया सीखने को मिलेंगे, जैसे कि स्कॉर्न हो गया, है ना, ये स्कॉर्न हो गया, डिसडेन हो गया, डेस्पिकेबल तो देख चुके हैं, इसका मतलब हम लोग पहले भी देख चुके हैं किसी में, इसका मतलब अनप्लीजेंट भी होता है ना, अनप्लीजेंट। तो कंटेम्प्ट का मतलब देखिए क्या होता है, निंदनीय। इसका मतलब क्या होता है, निंदनीय, किसी का अप, आ, मतलब अपमान करना, अवमानना करना, है ना। तो स्कॉर्न का मतलब भी वही होता है। फिर डिसरिगार्ड करना, डिसडेन का मतलब वही होता है किसी का निंदा करना। डेस्पिकेबल मतलब भी अनप्लीजेंट या फिर निंदा करना, दोनों होता है। फिर इसका उल्टा क्या हो जाएगा, रिगार्ड मतलब किसी का, किसी का इज्जत करना, है ना। अप्रूवल मतलब किसी को सपोर्ट करना, कोई निंदा नहीं करना। प्रेज, रिकमेंड, है ना, रिकमेंड और ये चार हो गए आपके। फिर नेक्स्ट वर्ड आपका कॉन्टरनेशन। कॉन्टरनेशन का मतलब होता है आपका कि कोई बहुत घबराया हुआ व्यक्ति है, व्याकुलता बोलते हैं ना, घबराहट और निराशाजनक, तो उस उस चीज़ को बोलेंगे कॉन्टरनेशन, है ना, कॉन्स्टरनेशन। तो कॉन्स्टरनेशन है ये। तो इसका देखिए कॉन्स्टरनेशन का आपका सिनोनिम क्या हो गया, फियर हो गया, डिसअपॉइंटेड, डिसअपॉइंटमेंट हो गया मतलब निराश करना, डिसमे मतलब भी निराश होना, होपलेसनेस मतलब भी हो गया एक तरह से निराशा, है ना। तो कॉन्स्टरनेशन का आप दो मीनिंग याद रखेंगे, निराशा और दूसरा व्याकुलता, फिर घबराहट, है ना। फिर इसका एंटोनिम क्या हो गया, पीस, बहुत शांत, फिर रिपोज, काम, फियरलेस। मुझे लगता है कि आपके लिए यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा तीन वर्ड नए होंगे, एक कॉन्स्टरनेशन खुद, एक दूसरा डिसमे और एक आपका रिपोज। रिपोज का मतलब होता है आराम फरमाना, है ना, किसी तरह का टेंशन ना होना, चैन से रहना, या फिर तसल्ली होना किसी चीज़ को लेकर के, तो उसको रिपोज बोलेंगे, जो कॉन्स्टरनेशन का अपोजिट वर्ड है। फिर ज़रा देखिए कॉन्स्पिक्यूअस, है ना, काफ़ी अच्छा वर्ड है ये कॉन्स्पिक्यूअस। कॉन्स्पिक्यूअस का मतलब होता है उत्कृष्ट, विशिष्ट, जिसको बोलते हैं ना उत्कृष्ट। किसी चीज़ में बहुत सारे भीड़ में कोई एक व्यक्ति उत्कृष्ट होता है तो उसको उत्कृष्ट बोलेंगे, या फिर विशेष बोलेंगे, विशिष्ट, है ना। या फिर इसका दूसरा मतलब होता है, अब देखिए कोई भी भीड़ में कोई व्यक्ति बहुत उत्कृष्ट है तो जाहिर सी बात है कि दूर से ही वो स्पष्ट दिखाई देगा, है ना, तो उसका मतलब स्पष्ट भी हो सकता है या फिर प्रत्यक्ष भी हो सकता है, है ना। जैसे स्पष्ट मतलब विजिबल है ना, वो दूर से ही दिखाई देने लगेगा। ऑब्वियस मतलब स्वाभाविक है उसको देख पाना। तो ये कॉन्स्पिक्यूअस के हो गए आपके सिनोनिम। और फिर डिस्टिंग्विश्ड, तो डिस्टिंग्विश्ड का क्या मतलब है, जैसे कि कोई प्रतिष्ठित, प्रतिष्ठित व्यक्ति होता है ना समाज का, तो उसको बोलते हैं डिस्टिंग्विश्ड, है ना। तो कॉन्स्पिक्यूअस का हो गया आपका डिस्टिंग्विश्ड। प्रोमिनेंट, प्रोमिनेंट मतलब विख्यात व्यक्ति, है ना। तो ये सारे क्या हो गए, सिनोनिम हो गए इसके। एंटोनिम देख लीजिए, तो कंसील्ड, कंसील्ड मतलब होता है छुपा हुआ होना। ऑब्स्क्योर, ऑब्स्क्योर का मतलब होता है जैसे धुंधला, धुंधला भी होता है मतलब दिखने या कोई चीज़ को समझने। मान लीजिए कोई टॉपिक आप पढ़ रहे हैं, समझने में आपको डिफिकल्टी हो रही है, तो आप कहेंगे कि वो ऑब्स्क्योर है, मतलब समझने में कठिन या फिर कोई चीज़ दिखने में कठिन हो तो उसको बोलेंगे ऑब्स्क्योर। हिडन, हिडन मतलब ये हो गया आपका छुपा हुआ। अनअपेरेंट मतलब अस्पष्ट, है ना, जो अपेरेंट ना हो, बिल्कुल अच्छे से ना दिखे। तो आज के आपके ये सारे वर्ड कंप्लीट हुए और ज़रा देखते हैं, रिकैप करते हैं सारे वर्ड का सिनोनिम और एंटोनिम, ताकि आपको क्या हो रिवाइज करने में कठिनाई ना हो। लास्ट में एक दो मिनट ही वीडियो देखें, आपका काम चल जाए। तो ज़रा देखिए क्या है, क्राइटेरियन का हो गया सिनोनिम आपका मेजरमेंट, टेस्ट, स्टैंडर्ड और टच स्टोन, और एक और बताए थे आर्ड स्टिक, उसको भी याद रखें। और क्राइटेरियन का आपका एंटोनिम हो गया फैंसी, प्रोबेबिलिटी, हैफेजर्ड और कंजंक्चर। फिर आपका कोवेटस, कोवेटस का सिनोनिम हो गया क्यूपिडिटी, अवेरिस, ग्रीड, वोरेसिटी। और इस कोवेटस का एंटोनिम हो गया लिबरलिटी, बेनेवोलेंस, सेल्फलेस और मैग्नेनिमस। फिर कॉर्प्यूलेंट, कॉर्प्यूलेंट का सिनोनिम हो गया आपका ओबीज, अगली, फैट और ऑकवर्ड। फिर कॉर्प्यूलेंट का एंटोनिम हो गया आपका थिन, लीन, स्लिम और डेलिकेट। नेक्स्ट वर्ड है आपका कन्वर्ट, कन्वर्ट का सिनोनिम हो गया चेंज, ट्रांसफॉर्म, ट्रांसम्यूट और प्रोसेलिटाइज। प्रोसेलिटाइज मतलब किस चीज़ का चेंज, तो धर्म परिवर्तन को। एंटोनिम हो गया इसका परसिस्ट, मेंटेन, इंड्यूरिंग, परपेचुअल।
फिर ज़रा देखिए नेक्स्ट वर्ड है आपका कन्वीनियंट। कन्वीनियंट का सिनोनिम हो गया हैंडी, सूटेड, कंफर्टेबल, एडवांटेजियस और इसका एंटोनिम हो गया आपका अनसुटेबल, टेरियस, अनप्रैक्टिकल, फटिगिंग, है ना, फटिगुइंग, फटीग से बना ये वर्ड। अच्छा, नेक्स्ट वर्ड है कॉन्ट्रेरी। तो कॉन्ट्रेरी का सिनोनिम हो गया डिसिमिलर, कॉन्फ्लिक्टिंग, कॉन्ट्राडिक्टरी, अपोजिट और कॉन्ट्रेरी का एंटोनिम हो गया similar, alike, homogeneous, resembling. Contradict जो है, कॉन्ट्राडिक्ट का सिनोनिम हो गया आपका इम्प्यून, डिनाई, अपोज, कन्फ्रंट और कॉन्ट्राडिक्ट का एंटोनिम हो गया आपका अप्रूव, कंफर्म, सैंक्शन, एंडोर्स। फिर नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट तीन वर्ड जो है वो है कंटेम्प्ट। कंटेम्प्ट के सिनोनिम हो गया आपका स्कॉर्न, डिसरिगार्ड, डिसडेन, डिस्पिकेबल और कंटेम्प्ट का हो गया आपका antonym regard, approval, praise, recommend. Consternation, consternation का हो गया सिनोनिम आपका fear, disappointment, dismay, hopelessness. Consternation का एंटोनिम हो गया आपका peace, repose, calm, fearless. Conspicuous, conspicuous का हो गया synonym distinguished, prominent, obvious, visible. Conspicuous का फिर एंटोनिम देख लीजिए तो हो गया कंसील्ड, ऑब्सक्योर, हिडन, अनअपेरेंट। देखिए आज तो दस ही वर्ड बताए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप सिर्फ दस वर्ड सीख रहे हैं, काफ़ी नए वर्ड हो सकते हैं इसमें से आपके लिए और रिपीट रिपीटेडली पूछा गया है काफ़ी सारे एग्जाम्स में। तो आप देखिए बहुत सारे वर्ड आप सीख गए हैं ना। अगर देखा जाए तो दस और ये अस्सी, मतलब टोटल आप नाइन्टी वर्ड्स अगर सीखते हैं एक छोटे से वीडियो में, आप नाइन्टी वर्ड के आसपास सीख पाते हैं। और इसमें से कुछ आप जानते होंगे और कुछ नहीं भी जानते होंगे, और जानते होंगे तो बहुत अच्छी बात है, आप बस Revise किया कीजिए बीच बीच में। तो चलिए आज का क्लास यहीं रैपअप करते हैं। Thank you very much.